हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं Ishrat Ayoub Mir हूँ। रिसेंटली मेरा सिलेक्शन JKSSB के पंचायत सेक्रेटरी और फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट में हुआ। मैं आप सबके साथ अपनी स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। मैंने बहुत सारे कमेंट्स देखे यूट्यूब पे बच्चों के जो बहुत दुख भरे थे कि हमारी एज 28 हो गई, हमारी एज 29 हो गई, अभी हम क्या करें, हम सिलेक्ट नहीं हुए। फ्रेंड्स, जो बच्चे इस बार क्वालिफाई नहीं कर पाए, मैं उनके लिए अपनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ, शायद इससे उनको थोड़ी प्रेरणा मिले। फ्रेंड्स, मैं भी एक आम लड़का हूँ। मैंने 2016 में एमबीए कंप्लीट किया, फिर 2017 में JKSSB का पहला एग्ज़ाम दिया और लकीली मैं पास हो गया, पर इंटरव्यू में एक मार्क से ड्रॉप हो गया। फिर Khadi and village industries board का एग्ज़ाम दिया अकाउंट्स असिस्टेंट का, वो भी पास हो गया, पर वो रिक्रूटमेंट ही स्क्रैप हो गई। फिर J&K bank का एग्ज़ाम दिया, वो भी स्क्रैप हो गया। उससे पहले केएस का एग्ज़ाम दिया था, उसमें प्रीलिम्स पास हो गया पर मेंस में फ़ेल हो गया। फिर 2020 में इन सब चीज़ों के बीच में मेरी शादी हो गई और फिर ज़्यादा प्रेशर पड़ गया कि अब कोई जॉब ढूंढनी है, जॉब करनी है। पर मैंने अल्लाह ताला पे भरोसा रखा और आगे बढ़ता गया। फिर मैंने पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्ज़ाम दिया, उसमें दो मार्क्स से सिलेक्शन रह गई। फिर उसके बाद आ, उसके बाद फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का फॉर्म भरा और और भी बहुत सारे फॉर्म भरे। बहुत बार ऐसा लगा कि मुझे क्विट करना चाहिए, पर मेरा दिल हमेशा कहता था कि एक बार और। इतनी हिम्मत रखने के लिए आपके घर वालों का सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है और मैं अपने घर वालों का और ख़ास करके अपने माँ बाप का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे हर मुश्किल घड़ी में सपोर्ट किया और ख़ास करके मेरी वाइफ ने भी मेरा बहुत सपोर्ट किया। 2021 में मैंने बहुत एग्ज़ाम्स दिए और हर एग्ज़ाम में एक मार्क से दो मार्क से मैं रह जाता था। पर मुझे श्री अमिताभ बच्चन की कविता की एक लाइन कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, आगे बढ़ने में मोटिवेट करती थी। फिर 2022 में अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ, जिसमें मेरे 92.45 मार्क्स थे और कट ऑफ 95.6 था।
इस बार मुझे लगा कि सब ख़त्म हो गया। मुझे लगा कि शायद मैं अब कोई एग्ज़ाम पास नहीं कर सकता, शायद मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं तीन दिन तक घर से बाहर नहीं निकला और कुछ देर के बाद वो एग्ज़ाम स्क्रैप हो गया। मुझे फिर से कोशिश करने का रीज़न मिल गया और मैं लगा रहा। मैंने कहीं सुना था कि एंड में सब ठीक हो जाता है और अगर ना हो तो वो एंड नहीं है। और आज मैं आपके सामने हूँ 139 रैंक पे और इस वक्त मेरी एज 33 इयर्स है। अगर मैं कर पाया तो आप क्यों नहीं कर सकते? फ्रेंड्स, मैं जानता हूँ कि इतने लंबे वक्त के लिए डेडिकेशन रखना मुश्किल है, पर आपको कोशिश करते रहना है क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अब मैं आप सबके साथ अपनी स्ट्रेटजी शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले आप एक टाइम टेबल बनाएँ और सिलेबस को याद करें। मैं दिन में दो बार सिलेबस को पढ़ता था। फिर हमारे ईशान सर हैं ना गाइड करने के लिए, उनके पढ़ाने का स्टाइल बिल्कुल यूनिक है, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। मैं भी उनके वीडियोस देखता था और मुझे बहुत हेल्प मिली। एग्ज़ाम में बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए, बहुत सारे आई I mean mean, बहुत सारी नॉलेज मिली। इसके अलावा मैं I.G. CLASSES के अलावा मैं ट्रिपल एस को भी फॉलो करता था। ईशान सर और सुमित सर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ऐसी गाइडेंस पहले नहीं मिलती थी और आप सब बहुत खुशकिस्मत हैं कि आपको इन टीचर्स की गाइडेंस मिल रही है। मैं चाहता हूँ कि आप फ़ायदा उठाएँ इन टीचर्स से। और इसके बिसाइड्स आप अपने नोट्स बनाएँ, उनको कंसिस्टेंटली रिवाइज़ करें। एक डायरी रखें जिसमें वो टॉपिक्स लिखें जो आपको पढ़ने हैं, जिनको आपको कवर करना है। अपने वीक एरियाज़ पर फोकस करें और अपने स्ट्रॉन्ग एरियाज़ को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएँ। बुक्स में से मैं मॉडर्न हिस्ट्री के लिए Spectrum by Rajiv Ahir sir पढ़ता था। पॉलिटी के लिए Indian polity by Laxmikant sir, J and K general knowledge by Zahoor Mir sir, computer के लिए आरिहान की बुक और करंट अफेयर्स के लिए जीके टुडे मैगज़ीन और वेबसाइट और सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे एनसीईआरटी की बुक्स। वो बुक्स बहुत ही ऑथेंटिक होती हैं, उनसे आपको सारे टॉपिक्स कवर हो सकते हैं। और इसके बगैर जहाँ से भी आपको अच्छे नोट्स मिलें वो आप पढ़िए। बहुत सारे टेलीग्राम पे चैनल्स हैं जो अच्छे अच्छे नोट्स प्रोवाइड करते हैं, उनको भी आप पढ़ सकते हैं।
और जैसे भी आप कंफर्टेबल हों आप वैसे कर सकते हैं। सुबह सवेरे उठ के सवेरे आप पढ़ें या रात को देर तक पढ़ें, ये डिपेंड करता है। मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं रात को देर तक पढ़ता था, तो मेरा वही I mean I was comfortable with that. आप अपने हिसाब से देखिए कि आपको कब अच्छा लगता है तो आप उसी वक्त पढ़ सकते हैं। और मैं दिन में ज़्यादा से ज़्यादा सात आठ घंटे पढ़ता था, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ पाता था मैं। ये डिपेंड करता है कि आप कितना पढ़ें। मैं मैं ये नहीं बोल रहा कि सात आठ घंटे पढ़ना सफिशेंट है या उतना ही पढ़ना चाहिए, पर हाँ आप अपने हिसाब से देखिए कि आपको कितना टाइम लगता है कि आप पढ़ सकते हैं, वो ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि सोलह घंटे पढ़ें, सत्रह घंटे पढ़ें, दैट्स नॉट कंपलसरी. और यस, मॉक टेस्ट्स जहाँ से भी मिले मॉक टेस्ट ज़रूर दें। और I mean अपने नोट्स को रिवाइज़ करें, एक प्रॉपर शेड्यूल बनाएँ तो वो फॉलो करें। एंड में मैं एक बात आप सबसे कहना चाहूँगा कि आपकी मेहनत कभी वेस्ट नहीं होगी। मेरी स्टोरी सुनने के लिए थैंक यू और आप सबको ऑल द बेस्ट.